विधान सवा चुनाव में चार राजियों में भारती जंता पार्टी को मिली प्रचंड बहुमत से भाजपाई गदगद हैं वही अशोक नगर में जीत का जश्ट मनाते हुए विधायक जजपाल से जजजी ने इस्थान ये टॉक के चौराहे पर अन्यक्यूट वितरन कर तथा कारे करताओं के संग फूलों की होली खेल भाजपा की विजय का पर्व मनाया विधायक जजजी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत से भाजपा की सरकार बनी योगी आदितिनाद की गुड गवर्नेंस एवं विकास कारों पर जनता ने विश्वास जताया है केंद्र की भाजपा सरकार प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की नेतरत में विकास पत्पर अगुषर है केंद्र ततलर राज्य की जन कल्यानकार योजनाओ के माध्यन से अंतिम पंक्ति के वेक्टिएक का कल्यान हो हो रहा है इस दोरान भाजपा कार्यकरताओं के साथ विधायक थिरकते हुए फूलों की होली खेलते नजर आए और उन्हें जीत की बधाय दी बता दे कि असोकनगर जिले के कई कार्यकरता उत्तर प्रदेश चुनाओं में एक महने से काम कर रहे थे उनकी कड़ी महनत और भाजपा के प्रतिल लगन रंग लाई और जीन सीटों पर असोकनगर के उर्जावान कार्यकरताओं उत्तर प्रदेश में काम किया उन सीटों पर भाजपा ने बड़े अंतराल से जीत दर्जगी इस दोरान भाजपा जिलादेक्ष, पूरु जिलादेक्ष, महला मोर्चा, अद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् और पूरी ताकत लगा रहे थे और ऐसा माहौल बना रहे थे कि जैसे थे भारती जनता पार्टी उत्तरप्रदेश में कमजोर हो गई है लेकिन जिस तरह से वहां की जनता ने भारती जनता पार्टी यसस्वी हमारे पतानमंती नरेंद मोदी जी और वहां के बिल्लोजर मुख कुछ और बाठी जंता पार्टी दूनिया में लोग बनेगा और यहां पर भगवान राम की आशीर्वात कि रहाद कि सारह नेताओं को हमारे कार्करता जो यहां से अशोवानर के गार्टा यह उत्तर प्रदेश कुनाव में गए थे बहुत सारे उन सब करते हुए यहां पर अनकूट का योजन किया जा रहा है प्रसाथ का वित्रन हो रहा है और सारे लोग हम यह बारती जनता पार्टी कारी करता हैं पास्दक्स हमारे अध्यक्स सभी संद्र जी जिब उत्तर प्रदेश में बाबा जी को एक नए नाम मिल गया बिल्डोजर बाब सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें